Hello students, welcome to Chemistry Point classes. So welcome in Chemistry Point classes, आप सबका स्वागत है। तो जैसा कि मैंने आप सभी से प्रॉमिस किया था कि कोई भी चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं उसका सबसे पहले क्या लाऊंगा, इंट्रोडक्टिव लेक्चर लाऊंगा। तो मैं GOC स्टार्ट करने वाला हूँ। आपको जानकर बहुत खुशी होगी कि मैं जनरल organic chemistry के लेक्चर्स की सीरीज़ स्टार्ट करने वाला हूँ। सो चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखना है, ठीक है ना। अब जनरल organic chemistry का इंट्रोडक्शन हम क्या-क्या देखने वाले हैं, तो मैं आपको इसमें ये बताऊंगा कि हम GOC को पढ़ेंगे कैसे आगे, GOC को किस सीक्वेंस में पढ़ेंगे, किन-किन टॉपिक्स को पढ़ेंगे और क्या-क्या पढ़ना है, क्या इंपॉर्टेंस है, नीट में क्या वेटेज है इसका, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हम इसके इंट्रोडक्टिव लेक्चर्स में पता करेंगे, ठीक है ना। सो स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। सो, उससे पहले स्टार्ट करने से पहले सबसे आप केमिस्ट्री पॉइंट क्लासेस के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अब मैं सब्सक्राइब करने बार बार क्यों बोलता हूँ गाइस, देखो सपोर्ट करने का, आप मेरे को सपोर्ट कर रहे हो उसका सिर्फ एक ही तरीका है। यहाँ पर आप मेरे को सब्सक्राइब करोगे, लाइक करोगे तो मेरे को इससे क्या मिलेगा, एक मोटिवेशन मिलेगा, यानी कि एक कॉन्फिडेंस आएगा, एक एनर्जेटिक, यानी कि एक एनर्जी मिलती है। जब आप सब्सक्राइब करते हो तो मेरा मन करता है कि मैं और वीडियोज़ बनाऊँ, ठीक है ना। सो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, ठीक है ना। उसके बाद नेक्स्ट हमारा एक टेलीग्राम ग्रुप भी है केमिस्ट्री पॉइंट क्लासेस के नाम से, उसको ज्वाइन कर सकते हो। लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। उसको ज्वाइन करोगे तो उसको मैंने ऐसे आपको प्रॉमिस किया था कि मैं आपको डी पी पी एस दूंगा और टेस्ट के जो सारे लिंक्स हैं वो आपको सब वहीं पर मिल जाएंगे। तो प्लीज़ लिंक से इसको चैनल को आप पहले से क्या करके रखिए, सब्सक्राइब करके रखिए। इस टेलीग्राम ग्रुप को भी आप क्या करिए, ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम पर, ठीक है ना। नेक्स्ट, सो अब स्टार्ट करते हैं कि हम जनरल organic chemistry को कैसे पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहूँ तो जब आप मेरे साथ जनरल organic chemistry पढ़ रहे हो या GOC पढ़ रहे हो तो सबसे पहले आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। मतलब एक GOC जो ऐसा चैप्टर है, ये सबसे पहली बात तो बहुत बेसिक होता है organic chemistry का, और क्या है, ये एक बहुत वास्ट टॉपिक है, यानी कि बहुत बड़ा टॉपिक है। और मैं आपको पहले ही बता देना चाहता हूँ, ये टॉपिक मैं कम से कम आपको वन टू हाफ मंथ, मतलब एक से डेढ़ महीने मेरे को आपको पढ़ाने में लग जाएगा सिर्फ GOC, ठीक है ना। क्यों लगेगा? क्योंकि एक बहुत बड़ा टॉपिक है। जैसा कि आपको यहाँ पर दिख ही रहा है कि मैंने इसको GOC 1 और GOC 2 में डिवाइड किया है। अब GOC 1 में भी सब टॉपिक्स हैं और GOC 2 में भी सब टॉपिक्स हैं, ठीक है ना। तो GOC 1 ही अपने आप में बहुत बड़ा है और GOC 2 भी अपने आप में बहुत बड़ा है, ठीक है ना। तो मैं ऐसे ही पढ़ाता हूँ। देखो, जब मैं आपको GOC वाला पढ़ा दूंगा तो मैं आपको एक गारंटी देता हूँ आपसे हर क्वेश्चन बनेगा। क्यों बनेगा? क्योंकि इस GOC में, इस GOC में ही ऑर्गेनिक का 80% सिलेबस पूरा कवर कर दूंगा। क्योंकि GOC में हम पढ़ते क्या हैं, डिफरेंट टाइप के इफेक्ट्स पढ़ते हैं, आइसोमेरिज्म पढ़ते हैं, आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर पढ़ते हैं, ठीक है ना, और जो रिएक्शन मैकेनिज्म्स होती हैं। अब मैं रिएक्शन मैकेनिज्म तो पढ़ाता हूँ, साथ में रिएक्शंस भी कवर कर देता हूँ, ठीक है ना। इसलिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है कि सर हमारा सिलेबस पीछे हो रहा है, तो वो बिल्कुल गलत बात होगी, क्योंकि मैं जब मैं आपको GOC पढ़ाऊँगा उसमें ही इलेवेंथ और ट्वेल्थ की मैक्सिमम रिएक्शंस कवर हो जाएंगी, कोई भी ऐसी रिएक्शन है कि जो छूटेगी नहीं, ठीक है ना। सो आप उससे बिल्कुल परेशान नहीं होइएगा कि आपका सिलेबस पिछड़ रहा है, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। बस मेरा पढ़ाने का तरीका अलग है, मैं GOC में ही सब कुछ कवर कर देता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ आपसे ऑर्गेनिक बने। ऑर्गेनिक का जो डर बैठा हुआ है आपके दिमाग में वो निकले, ठीक है ना। तो प्लीज़ पेशेंस रखिएगा और आराम से मेरे साथ पढ़िएगा। और मैं गारंटी बोल रहा हूँ कि डेली मैं आपको बहुत छोटे छोटे लेक्चर्स दूंगा, ज़्यादा बड़े नहीं दूंगा, यानी कि twenty five to thirty minutes के। उतने में ही क्या होगा, ये आपका चैप्टर चला निकल भी जाएगा, पूरे तरह एंड भी हो जाएगा, ऑर्गेनिक आपकी अच्छी भी हो जाएगी। और हर एक क्वेश्चन neet का तो हर एक क्वेश्चन आपसे बनेगा, जो आया है और जो आने वाला है वो भी बहुत आराम से बनेगा। मैं आपसे पहले ही बता चुका हूँ कि मैं जब भी आपको कोई भी चैप्टर पढ़ाऊँगा उसमें एनसीईआरटी जरूर करवाऊंगा, लाइन बाय लाइन एनसीईआरटी, ठीक है ना। सो उसके लिए भी रेडी रहिएगा और उसके एग्जाम्पल्स भी करेंगे हम साथ में, ठीक है ना। तो चलो अब नेक्स्ट देखते हैं। तो मैंने आपको जैसे बताया कि GOC में आपको दो पार्ट में पढ़ाऊंगा, GOC 1 में डिवाइड करूँ, एक तो डिवाइड है और GOC 2 में डिवाइड है, ठीक है ना। सो GOC 1 में हम पढ़ने के वाले हैं। सो GOC 1 में क्या क्या इंक्लूड होता है, जितने भी बेसिक कॉन्सेप्ट आते हैं वो सारे किस में आते हैं, GOC 1 के अंडर आते हैं। अब किस तरह के बेसिक कॉन्सेप्ट है, बहुत छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट होते हैं, जैसे कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की डेफिनेशन, आखिर ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या कहलाते हैं। कि देखो किसी भी चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हमको उसको बहुत बेसिक पढ़ना पड़ता है। जब आप ये छोटे छोटे बेसिक्स पढ़ लोगे उसके बाद आपको बड़ी चीज़ें बहुत आसानी से समझ में आएंगी। और आजकल जो neet का पैटर्न हो गया है, बहुत ईजी आ रहे हैं क्वेश्चन। ईजी मतलब यानी कि जो बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट से पूछे जा रहे हैं। अब यही आपको नहीं पता होंगे तो क्वेश्चन ही नहीं बनेगा, सिंपल सी बात है। सो बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ना अब तो बहुत ज़रूरी हो गया है, क्योंकि जब मैं देख रहा हूँ 2019-20 का पेपर मैंने देखा तो उसमें आपको ये पता चलेगा कि बहुत बेसिक से क्वेश्चन पूछ रहे हैं, यानी कि बहुत हाई लेवल के क्वेश्चन नहीं आ रहा है। तो बेसिक पढ़ना बहुत ज़रूरी हो गया है, ठीक है ना। सो, सबसे पहले हम जानेंगे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या होते हैं। सेकंड हम बॉन्डिंग पढ़ेंगे, जो कार्बन की चेन्स है उनमें किस तरह की बॉन्डिंग होती है, कैसे शेयरिंग हो, कैसे बनते हैं बॉन्ड। उसके बाद कुछ हाइड्रोकार्बन्स, हाइड्रोकार्बन्स में आपको पता होगा कि डिफरेंट चैप्टर है, बट इसमें आपको उसका बेसिक कॉन्सेप्ट बताऊंगा कि एल्केन, एल्किन, एल्काइन क्या होते हैं। तो हाइड्रोकार्बन्स के बारे में थोड़ा सा जानेंगे, टाइप ऑफ कार्बन्स देखेंगे हम यहाँ पर, ठीक है ना, कैसे यानी कि 1 डिग्री, 2 डिग्री, 3 डिग्री इस तरह के carbon, types of carbon chain यानी कि हमारे पास जो ब्रांच चेन होती है, सिंगल चेन होती है, इस तरह से। एल्काइल ग्रुप्स देखेंगे और उसके टाइप देखेंगे हमारे पास, ठीक है ना। और उसका थ्री डी स्ट्रक्चर देखेंगे और रिप्रेजेंटेशन देखेंगे ऑर्गेनिक कंपाउंड का कैसे करते हैं हम, क्लासिफिकेशन करेंगे ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स का डिफरेंट, जैसे कि साइक्लिक कौन से होते हैं, एसाइक्लिक है ना, इस तरह आपने पढ़ा होगा। आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर, आइसोमेरिज्म्स, hybrdization, ये सारी जो चीज़ें हैं ये सारी GOC 1 में आती हैं। और भी चीज़ें हैं, और भी जैसे कि फंडामेंटल ऑफ ऑर्गेनिक रिएक्शन, यानी कि बिल्कुल छोटी सी तरह फंडामेंटल ऑफ ऑर्गेनिक रिएक्शन हम यहाँ पर GOC 1 में समझेंगे। इसका जो वास्ट रूप है, बड़ा रूप है, आपको देखने जो मिलेगा वो देखने मिलेगा आपको कहाँ पे, GOC 2 में देखने मिलेगा, ठीक है ना। यहाँ पे टाइप ऑफ फिजन हम थोड़ी तरह समझेंगे, होमोलाइटिक और हेट्रोलाइटिक फिजन समझेंगे, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट जो होता है, electromeric effect, inductive effect, resonance effect, mesomeric effect, hyper conjugation, aromaticity. तो ये सारे कॉन्सेप्ट जो हम GOC 1 में करेंगे तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ये वाले जो कॉन्सेप्ट हैं यहाँ से लेकर बिल्कुल यानी कि क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स तक, ये वाले मैं आपका एक या दो लेक्चर्स में इनको ख़त्म कर दूंगा। मैक्सिमम मैं एक ही लेक्चर की कोशिश करूंगा कि 30 मिनट का एक लेक्चर्स बनाऊँ और इन चीज़ों को ख़त्म कर दूँ। उसके बाद जो आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर आता है ये सीखना बहुत ज़रूरी है आपको। अगर आप ये नहीं सीखोगे बेसिक तो आप नॉमेनक्लेचर कैसे करोगे। और आपको रिएक्शन का हमेशा जरूरी नहीं कि आपको मॉलिक्यूल बनाकर ही दिया जाए, वो आपको नेम लिख कर दे देगा तो नेमिंग ही नहीं आएगी तो कहाँ से कर पाओगे। आइसोमेरिज्म पढ़ना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ये बेसिक आपको आनी ही चाहिए, वरना कोई क्वेश्चन आपसे बनेगा ही नहीं। और इनसे देखो मैं आपको बता रहा हूँ डायरेक्ट क्वेश्चन कभी नहीं आएगा, कभी नहीं आएगा, लेकिन आएगा तो जॉइंट क्वेश्चन आएगा, ठीक है ना। और रिएक्शंस में भी पूछ सकता है, ठीक है ना। और ये इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन भी आता है, इनके एप्लीकेशंस जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है ना। तो चलो अब नेक्स्ट चलते हैं। सो GOC 1 हमने देख लिया, GOC 1 में हमको क्या क्या पढ़ना है। अब देखते हैं GOC 2 में क्या क्या पढ़ना है। तो GOC 2 में जो सबसे पहले हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे इलेक्ट्रोफाइल्स एंड न्यूक्लियोफाइल्स। तो इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल क्या होते हैं वो सब हम जानेंगे, रिएक्शन मैकेनिज्म्स के थोड़ा बेसिक कॉन्सेप्ट जानेंगे, टाइप ऑफ रिएक्शन जैसे electrophilic substitution reaction, electrophilic addition, nucleophilic substitution, nucleophilic addition, इस तरह की रिएक्शन हम सारी जानेंगे। डिफरेंट टाइप की नेम रिएक्शन देखेंगे और उनके मैकेनिज्म भी देख लेंगे। अब देखो नेम रिएक्शन मैं यहीं पर कवर कर दे रहा हूँ आपको, डिफरेंट टाइप की रिएक्शन यहीं पर कवर कर, सब कुछ यहीं पर ज़्यादा चीज़ें आपकी GOC 2 और GOC 1 में कवर हो जाएंगे। रिएक्शन वाला जितना भी पार्ट है जो इलेवन ट्वेल्थ का आपका आता है, हाइड्रोकार्बन का, एल्कोहल फिनॉल ईथर का, एल्डिहाइड का, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर कवर हो जाएंगी, ठीक है ना। इसलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ कि जब मैं आपको GOC पढ़ाऊंगा तो उतने में ही आपका 80% ऑर्गेनिक कवर हो जाएगी, ठीक है ना। ऐसे ही मेरा तरह पढ़ाने का तरीका है। उसके बाद मैंने ग्रिग्नार्ड रीजेंट, ग्रिग्नार्ड रीजेंट भी आपका एक चैप्टर होता है, बट मैं आपको बहुत शॉर्ट में बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा दूंगा इसको, और इससे आपसे कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। और उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट रीजन हम अलग से पढ़ेंगे, जैसे lithium aluminium hydride, diacetyl aluminium hydride. So इस तरह के रीजन जो एक्स्ट्रा में आते हैं हमारे पास वो सारे हम पढ़ लेंगे, ठीक है ना, जो बार बार एग्जाम्स में पूछे आते हैं इंपॉर्टेंट तरह के, बट वो लार्ज यानी कि उनको पढ़ना अलग से जरूरी होता है, ठीक है ना। सो मैं आपको पढ़ा दूंगा, ठीक है ना। तो ये GOC 1 और GOC 2 हमने बता दिया कि हमको क्या क्या पढ़ना है। तो इस तरीके से हम पढ़ेंगे, मैकेनिज्म्स को देखते हुए चलेंगे। मैं आपको ये भी बीच बीच में बता जाऊंगा कि किस रिएक्शन की मैकेनिज्म आपको याद रखना जरूरी है, किसका इंटरमीडिएट याद रखना जरूरी है, ठीक है ना। और वहीं पूछी आएंगी, मैं आपको बता दूंगा। हर रिएक्शन की मैकेनिज्म भी आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, नीट में इतना ज़्यादा नहीं पूछा जाता है क्योंकि, ठीक है ना।
नेक्स्ट नेक्स्ट चीज़ हम देख रहे हैं कि weightage of GOC in NEET. ये जो मैंने वेटेज रखा हुआ है मेनली GOC 1 के बेस पर रखा हुआ है। GOC 2 का वेटेज मैं बताऊंगा, यानी कि जो बाद में बताऊंगा जब मैं आपकी रिएक्शन वाला पार्ट स्टार्ट करूंगा, हाइड्रोकार्बन का वाला और, अ, जो बाद के चैप्टर्स हैं उनके लिए, तब मैं उसका वेटेज बताऊंगा, ठीक है ना। यहाँ पर मैंने GOC 1 का वेटेज रखा हुआ है, उसमें मैंने डिवाइड किया है। ये टेबल आपको कहीं नहीं मिलेगी, ये मैंने खुद से बनाई हुई है MTG की बुक देखकर, ठीक है ना। उसमें जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए हैं उसके अकॉर्डिंग, ठीक है ना। तो मैंने टॉपिक्स रखे हुए हैं, यानी कि किस तरह के टॉपिक्स में से क्वेश्चन आ रहे हैं, डिफिकल्टी लेवल बताया हुआ है और नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने आए हुए हैं 10 टू 15 ईयर्स में। जैसे मैं सबसे बड़ी बात करूँ hybrdization, तो hybrdization बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आप केमिकल बॉन्डिंग से भी रिलेट कर सकते हो, बट मैं यहाँ पर इसको GOC में भी रख रहा हूँ, ठीक है ना। इसका डिफिकल्टी लेवल बिल्कुल लो होता है, बट क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जा सकते हैं। अब hybrdization में किस तरह क्वेश्चन, नंबर ऑफ सिग्मा और पाई बॉन्ड भी पूछ सकता है, शेप भी पूछ सकता है, ठीक है ना। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आते हैं। तो 9 टू 10 क्वेश्चन ऐसे आ चुके हैं। IUPAC नोमेनक्लेचर ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता है। लास्ट के जो रिसेंट ईयर आप देखोगे उसमें बहुत कम क्वेश्चन आए, यानी कि 2017, अ, शायद 16 और 15 में एक आध क्वेश्चन आया तो उसके बाद 14 में भी आते हैं, यानी कि ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं ना। तो ये 2-3 साल में एक बार एक क्वेश्चन आ जाता है, उसके अलावा ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आता। तो मैं इसको मीडियम, और क्वेश्चन भी एकदम मीडियम आता है, डिफिकल्टी ज़्यादा नहीं होती उसमें, ठीक है ना। उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स, ये इंपॉर्टेंट होता है, इसका लेवल भी मीडियम ही हम मानकर चलते हैं, टफ कुछ भी नहीं आता इस चैप्टर में, ठीक है ना। 9 टू 10 क्वेश्चन आते हैं अप्रॉक्स। आइसोमेरिज्म देख लें, आइसोमेरिज्म ही हमारे पास मीडियम आता है, हमारे पास 6 टू 7 क्वेश्चन आते हैं, बहुत अच्छी तरह से आपको पढ़ा दिया जाएगा। प्यूरिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स, यानी कि इसका जो क्वेश्चन नीट नीट 2020 में भी अभी आया था, एक क्वेश्चन क्रोमेटोग्राफी से आया था, ठीक है ना। सो वो हो गया। और इसके अलावा ज़्यादा क्वेश्चन से आज तक पूछने के तो 3 टू 4 क्वेश्चन में, यानी कि इसका वेटेज ज़्यादा नहीं होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट, सो इस वेटेज से हमारे पास कंक्लूजन क्या निकलता है। पहली बात तो GOC बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे पास neet2021 के लिए। सेकंड थिंग कि approx 3 to 4 question comes every year, यानी कि GOC से अगर आप समझ लोगे, सिर्फ GOC 1 की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, GOC 2 की बात नहीं कर रहा हूँ। GOC 1 की बात कर लें जिसमें इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट और बेसिक जो आती है उससे 3 टू 4 क्वेश्चन आ जाते हैं पेपर में। और अगर मैं बात करूँ GOC 2 की तो उससे सारे ही क्वेश्चन आ जाते हैं, उससे जितने भी आते हैं, क्योंकि मैंने वहाँ पर सारे रिएक्शन सब कुछ कवर कर दूंगा, जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो आपको बताऊंगा अच्छे से, ठीक है ना। और यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हमने देखा वेटेज के अकॉर्डिंग, तो hybrdization बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आइसोमेरिज्म इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है यहाँ पर। तो सर क्या हमको यहीं बस पढ़ना है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ये भी पढ़ने के लिए आपको बेसिक पढ़ना बहुत जरूरी है, तभी आपको ये इफेक्ट समझ में आएंगे, इसके अलावा नहीं आने वाले हैं, ठीक है ना। सो, मैंने आपको बता दिया कि भाई GOC हमको क्या क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं, इसका इंट्रोडक्शन मैंने आपको सब कुछ बता दिया, ठीक है ना। सो बस यहाँ पर thank you so much, subscribe करिए चैनल को और शेयर करिएगा, ठीक है ना।
जिससे चैनल आगे बढ़ेगा तो और मेरी भी हेल्प होगी, आप सबकी भी हेल्प होगी, क्योंकि मैं आपको बहुत अच्छे से पढ़ाने वाला हूँ और रेगुलर रहेगा, मैं अपना प्रॉमिस बिल्कुल भी नहीं तोड़ने वाला हूँ। जैसे जैसे लेक्चर्स आते आएंगे आपको पता चलता आएगा कि कैसे कैसे, पहले तो सबसे मैं लो लेवल से स्टार्ट करूँगा क्योंकि बेसिक आपको धीरे धीरे समझ में आएगा, उसके बाद लेवल हाई होता ही आएगा और आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आना शुरू होती जाएंगी, ठीक है ना। शुरू में हो सकता है आपको एक दो लेक्चर लगे कि सर बहुत बेसिक पढ़ा रहे हैं, बट वो बेसिक पढ़ाना बहुत ज़रूरी हो सकता है, ठीक है ना। कुछ बच्चों को आता है और कुछ को नहीं आता है, इसलिए वो बेसिक पढ़ाना बहुत ज़रूरी है, तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है ना। So thank you so much, please subscribe कीजिए चैनल, ठीक है ना, और शेयर कीजिए।